हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम स्टडी करेंगे gray code to binary code conversion. For example मैंने ले लिया है डेसिमल का फोर और इसको मैंने लिख दिया है ग्रे में। तो डेसिमल का फोर जो हुआ वो ग्रे में हुआ ज़ीरो वन वन ज़ीरो। ये कैसे हुआ इसके लिए आपको देखना पड़ेगा मेरा प्रीवियस वीडियो जिसमें मैंने बाइनरी टू ग्रे कन्वर्जन किया था, है ना। फिलहाल मैंने ग्रे नंबर ले लिया है ज़ीरो वन वन ज़ीरो जिसका डेसिमल इक्विवेलेंट है फोर, है ना। अब मैंने क्या किया है, इसकी बिट्स को, इसकी बिट्स की नंबरिंग कर दी है B zero, B one, B two and B three, है ना। तो आपको क्या करना होगा, इसको बाइनरी में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहला स्टेप जो होगा आपका वो होगा write M S B as it is. Write M S B as it is, जैसे पहले आपने देखा था बाइनरी टू ग्रे में हमने एम एस बी को यानी कि मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट को एज इट इज़ लिख दिया था। इन द सेम वे यहाँ पे भी आपको ऐसे ही करना है, एम एस बी को एज इट इज़ लिख देना है। तो मैंने एम एस बी को एज इट इज़ लिख दिया, ज़ीरो का ज़ीरो लिख दिया, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप आपका perform diagonal addition. Perform diagonal addition का क्या मतलब है, आपको इस एम एस बी को इस नेक्स्ट वाली बिट से यानी बी टू से ऐड करना है। तो परफॉर्म डायगोनल एडिशन का क्या मतलब है कि एम एस बी को आपको क्या करना है, नेक्स्ट वाली बिट से ऐड करना है, मतलब बी टू से ऐड करना है। तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे आ रहा है आपका एम एस बी थी ज़ीरो और बी टू था आपका वन, तो ज़ीरो प्लस वन क्या आया आपका, वन आया, तो आपने यहाँ पे लिख दिया वन, ठीक है। अच्छा, इस स्टेप को परफॉर्म डायगोनल एडिशन वाली स्टेप को हमको क्या करना है, अब बार बार कंटिन्यू रखना है। और अगर इस स्टेप को कंटिन्यू रखने के टाइम कैरी आ जाती है तो हमें क्या करना है, उसको निगलेक्ट कर देना है और सिर्फ सम को ही लिखना है आंसर में, है ना। तो सबसे पहले हमने क्या किया, एम एस बी को एज इट इज़ उतार लिया, ज़ीरो का ज़ीरो, फिर इस ज़ीरो को अपन ने क्या किया, बी टू वाली बिट से ऐड किया, तो आ गया आपका आंसर वन, ठीक है। अब क्या करेंगे आप, इस वन को नेक्स्ट वाली यानी कि बी वन वाली बिट से ऐड करेंगे, यानी कि नेक्स्ट एम एस बी को आप ऐड करेंगे बी वन वाली बिट से, तो क्या हो जाएगा आपका वन प्लस वन हो जाएगा। क्या आता है, ज़ीरो एक कैरी के साथ। अब कैरी आ गई है तो क्या करना पड़ेगा, निगलेक्ट करना होगा और सिर्फ सम को लिखना होगा। तो वन प्लस वन आपने किया, आपकी कैरी आ गई, आपने उसको निगलेक्ट किया और लिख दिया सिर्फ ज़ीरो, ठीक है। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, इसको ऐड करेंगे बी ज़ीरो वाली बिट से, यानी कि नेक्स्ट एम एस बी को अपन ऐड करेंगे किससे, बी ज़ीरो वाली बिट से। तो क्या आएगा आपका, ज़ीरो प्लस ज़ीरो, यानी कि आंसर आया आपका ज़ीरो। तो आपका बाइनरी क्या हो गया, ज़ीरो वन वन ज़ीरो का बाइनरी हो गया ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो, है ना सिंपल।
चलिए फिर से देखते हैं एक बार। हमने डेसिमल का फोर लिया है, जिसका ग्रे हमको पता है कि ज़ीरो वन वन ज़ीरो होगा। ठीक है, हमने क्या किया है, इन बिट्स की नंबरिंग कर दी है B zero, B one, B two and B three. अब सबसे पहला स्टेप हमारा बिल्कुल पहले ही जैसा होगा कि एमएसबी को एज it is उतार दीजिए। तो मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट है यहाँ पे ज़ीरो, यानी कि बी थ्री। तो मैंने उसको क्या किया, एज it is उतार दिया। इसके बाद मुझे यहाँ पे क्या करना है, कंटिन्यूसली डायगोनल एडिशन को फॉलो करना है। और डायगोनल एडिशन क्या होती है कि ये जो आपने एमएसबी उतार दिया है, इसको अब आप नेक्स्ट वाली बिट से ऐड कराएंगे, नेक्स्ट वाली बिट से ऐड कराएंगे, यानी कि ज़ीरो को आप ऐड कराएंगे बी टू से। तो आपने किया zero plus one, B two क्या है, वन है, है ना। तो एमएसबी को ऐड कराया बी टू से, यानी कि ज़ीरो प्लस वन, तो आंसर क्या आया आपका, वन। तो आपने यहाँ पे लिख दिया वन। ठीक है, फर्दर हम क्या करेंगे, डायगोनल एडिशन को फिर से परफॉर्म करेंगे। तो अब नेक्स्ट हमारा क्या होगा, ये वन हो गया हमारा। ठीक है, इस वन को हम ऐड कर देंगे बी वन वाली बिट से। ठीक है, बी वन वाली बिट से हम ऐड करेंगे, यानी कि नेक्स्ट एमएसबी को हमने बी वन वाली बिट से ऐड कर दिया। तो क्या हो गया हमारा, वन प्लस वन। अब यहाँ पे कैरी आ गई, तो if carry occurs then neglect it, है ना। तो कैरी आ गई वन प्लस वन करके हमने इस कैरी को निग्लेक्ट कर दिया और सिर्फ ज़ीरो को सम को लिख दिया। ठीक है, नेक्स्ट हम फिर डायगोनल एडिशन करेंगे। इस एमएसबी को, ये जो ज़ीरो फिर एमएसबी बन गई है, इसको इस बी ज़ीरो वाली बिट से ऐड करेंगे, बी ज़ीरो वाली बिट से ऐड करेंगे तो क्या आएगा आपका, ज़ीरो प्लस ज़ीरो क्या आ जाएगा, ज़ीरो। तो इस तरीके से हमारा क्या आ गया, zero one one zero gray का बाइनरी आ गया ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो, है ना। चलिए अब देखते हैं हम क्या इस ग्रे को बाइनरी में कन्वर्ट करने के लिए हम एक्स और फंक्शन परफॉर्म कर सकते हैं क्या। जैसे कि प्रीवियस वीडियो में मैंने आपसे कहा था बाइनरी से ग्रे में कि हमारा एक्स और कंडीशन सेटिस्फाई करता है बाइनरी से ग्रे या ग्रे से बाइनरी। चलिए देखते हैं ये करता है क्या। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले एमएसबी को एज it is लिख देते हैं, है ना। फिर हम डायगोनल ऐड करते, इस ज़ीरो को बी टू वाली बिट से हम ऐड करते करते ना। तो अगर हम इसको ऐड नहीं करते हैं और एक्सॉर कंडीशन अप्लाई करते हैं तो हमारे पास है ज़ीरो एंड वन। और एक्सॉर फंक्शन क्या बोलता है कि जब दो इनपुट हैं, एक है ज़ीरो एक है वन, तो आउटपुट क्या आना चाहिए आपका, वन आना चाहिए, है ना। आउटपुट क्या आना चाहिए आपका, वन आना चाहिए, है ना। For odd number of one output will be one. तो अगर हम एक्स और कंडीशन अप्लाई करते हैं, हमारे पास कॉम्बिनेशन है एक ज़ीरो और एक वन, तो आउटपुट क्या आएगा आपका, वन।
ठीक है? नेक्स्ट हम क्या करेंगे, इसको उठा के इस वाले से ऐड कराते और अगर ऐड नहीं कराते हैं एक्स और कंडीशन अप्लाई कराते हैं तो हमारा कॉम्बिनेशन क्या हो गया है, ये वाला वन और ये बी वन वाला वन। तो वन और वन के लिए एक्स और का आउटपुट क्या आता है, ज़ीरो, है ना, क्योंकि यहाँ पे इवन नंबर ऑफ वन हो गया है तो आउटपुट क्या आएगा आपका, ज़ीरो आएगा। तो जब वन और वन कॉम्बिनेशन था और एक्स और कंडीशन आपने अप्लाई किया था तो आउटपुट क्या आया आपका, ज़ीरो, है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इस ज़ीरो को इस ज़ीरो से हम ऐड कराते, नहीं ऐड करा रहे हैं, एक्स और कंडीशन अप्लाई कर रहे हैं, तो क्या होगा आपका, ये ज़ीरो है, ये ज़ीरो है, आउटपुट क्या आना चाहिए, ज़ीरो ही आना चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये सेम कॉम्बिनेशन हो गया, एक भी वन यहाँ पे नहीं है, ऑड नंबर ऑफ वन के लिए आउटपुट वन आता है ना, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका, ज़ीरो ही आ जाएगा। तो ये क्या हो गया आपका, बाइनरी हो गया ग्रे ज़ीरो वन वन ज़ीरो का, है ना। तो हमको क्या समझ में आती है, या तो हम क्या करेंगे, एम एस बी को एज इट इज़ लिख देंगे, उसके बाद इस एम एस बी को नेक्स्ट वाली बिट से ऐड कराएंगे, अगर कैरी आता है तो निगलेक्ट कर देंगे, सम को लिख देंगे, ठीक है। फिर इस एम एस बी को नेक्स्ट वाली बिट से ऐड कराएंगे, फिर इस एम एस बी को नेक्स्ट वाली बिट से ऐड कराएंगे एंड सो ऑन, ठीक है। अगर ऐड नहीं कराना है तो हम क्या करेंगे, एम एस बी को एज इट इज़ लिख देंगे, फिर इस वाली एम एस बी और नेक्स्ट वाली बिट का एक्स और कराएंगे, यानी कि ज़ीरो और वन का एक्स और कराएंगे तो क्या आना चाहिए, वन ही आना चाहिए, तो और वन को हम लिख लेंगे, ठीक है। फिर इस वाले वन का हम बी वन वाले से एक्स और कराएंगे तो वन और वन का एक्स और ज़ीरो आना चाहिए, तो हम ज़ीरो लिख लेंगे। फिर ज़ीरो और ज़ीरो का हम एक्स और कराएंगे तो ज़ीरो और ज़ीरो का एक्स और भी ज़ीरो आना चाहिए, तो हम लिख लेंगे। इस तरह से या तो आप डायगोनल एडिशन कराइए या फिर दोनों बिट का हम क्या करा सकते हैं, एक्स ऑरिंग भी कर सकते हैं, दोनों ही कंडीशन में हमारा सेम आंसर आएगा, है ना। चलिए एक और एग्जांपल ले लेते हैं हम। हमारे पास है ये ग्रे का नंबर है ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है, इसको बाइनरी में कन्वर्ट करना है। क्या करेंगे, एम एस बी को एज इट इज़ लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद हमारे पास ये हो गया ज़ीरो, ये हो गया वन, है ना। इन दोनों को अगर हम एक्स और कराते हैं तो ज़ीरो और वन का कॉम्बिनेशन क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए, तो वन हम यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। ये हो गया वन, ये हो गया ज़ीरो, इनका अगर हम एक्स और कराते हैं तो वन और ज़ीरो का भी आउटपुट क्या होना चाहिए, वन ही होना चाहिए, लिख देंगे। फिर ये हो गया वन, ये हो गया ज़ीरो, इन दोनों का अगर एक्स और कराएंगे तो वन ज़ीरो का आउटपुट क्या होना चाहिए, वन ही होना चाहिए, तो ये वन हम लिख देंगे। इस तरह से क्या हो जाएगा आपका, बाइनरी अचीव हो जाएगा, है ना।
चलिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं, ज़ीरो वन वन वन, ये क्या है आपका? ग्रे है। इसको किसमें करना है? बाइनरी में करना है। यहाँ पे हम एक्सोरिंग नहीं करते हैं, डायगोनल एडिशन कर देते हैं, ठीक है। हमने क्या किया, एमएसबी को एज इट इज़ उतार लिया। इसके बाद इस एमएसबी को इस नेक्स्ट वाली बिट से मैं ऐड कराऊंगी, ठीक है। तो ज़ीरो प्लस वन क्या होगा बच्चों? वन ही होगा, तो मैं वन लिख लूँगी। फिर इस वन को मैं क्या कराऊंगी, इस वाली बिट से नेक्स्ट वाली बिट से ऐड कराऊंगी, है ना। तो वन प्लस वन क्या होगा, ज़ीरो एक कैरी के साथ, कैरी को मैं क्या करूँगी, निगलेक्ट करूँगी और सम को लिख दूँगी, ज़ीरो को लिख दूँगी, ठीक है। फिर इस वाली एमएसबी को इस नेक्स्ट वाली बिट से मैं ऐड कराऊंगी, है ना। तो क्या होगा, ज़ीरो प्लस वन क्या आ जाएगा, वन ही आएगा, तो मैं इसको लिख लूँगी ज़ीरो प्लस वन वन, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा आपका बाइनरी, है ना, सिंपल। तो चाहे आप एक्सोरिंग कीजिए चाहे आप डायगोनल एडिशन कीजिए, आंसर आपका हमेशा सेम आएगा, है ना।